देखिए, है ना मेरा chilli मशरुम बहुत ही लजीज। मुझे पता है इसे देखकर आप सबके मुंह में पानी आ गया होगा। आप भी ऐसा chilli मशरुम अपने घर पे बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको मेरे बताए हुए मेथड को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना होगा, तो आपका भी chilli मशरुम इतना ही लजीज बनेगा।
हेलो फ्रेंड्स, नेहा अनुज के रसोई में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं मशरूम चिल्ली बनाना। पर video देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, क्योंकि आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपके सपोर्ट से ही हम आपको बेहतरीन रेसिपीज दिखाते रहेंगे।
हमने दो सौ ग्राम मशरूम लिया है, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए हमने एक सॉसपैन में पानी को गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है और इसमें एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। इसे मिला देंगे और पानी में उबाल आने तक इंतज़ार करेंगे। देखिए, पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें मशरूम डाल देंगे। हमें मशरूम को बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, बस इसे टाइम देखकर पाँच मिनट ही बॉईल करें। पाँच मिनट हो गए हैं, मशरूम बॉईल हो गया है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे। मशरूम को एक स्ट्रेनर में छान लेंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए और फिर इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इसे थोड़ा ड्राई कर लें, पाँच दस मिनट के लिए ऐसे छोड़ दें ताकि ये ड्राई हो जाए। और फिर इसमें हम एक बड़ा चम्मच अरारोट डालेंगे, एक बड़ा चम्मच मैदा, आधा छोटा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच सोया सॉस और फिर इसे अच्छे से मिला देंगे ताकि मशरूम पे अच्छे से कोटिंग हो जाए। ये मिल गया है, आप देख सकते हैं मशरूम पे बहुत अच्छे से कोटिंग हो गई है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं, जिसमें हम मशरूम को डीप फ्राई करेंगे। मैंने एक कढ़ाई को गरम कर लिया है, इसमें हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। ऑयल इतना ही डालें जिसमें मशरूम डीप फ्राई हो जाए। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है, फ्लेम को मिड पे कर दें और एक एक करके हम मशरूम को डालेंगे। एक बार में मशरूम को ना डालें और एक साथ सारे मशरूम्स को ना डालें, इससे वो चिपकने लगेंगे और अच्छे से फ्राई नहीं होंगे। इसे इस तरह से चला चला के फ्राई करें, ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। हमें मशरूम को ज़्यादा फ्राई नहीं करना होता है, बहुत ही हल्का फ्राई करना होता है क्योंकि ये पहले से ही बॉईल होता है। मशरूम फ्राई हो गया है, हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
इसी प्रकार हम बाकी मशरूम्स को भी फ्राई कर लेंगे। मशरूम को गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करें। सारे मशरूम्स फ्राई हो गए हैं। मशरूम को देख के आपको लग रहा होगा कि ये थोड़ा काला काला है, ये जल गया है, पर ये जला नहीं है। मशरूम फ्राई करने के बाद उनका कलर ऐसा ही हो जाता है। तो अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। ग्रेवी बनाने के लिए हमने एक शिमला मिर्च का एक चौथाई पार्ट ऐसे स्क्वायर साइज में काट लिया है। ठीक इसी तरह one fourth part red bell pepper, one fourth part yellow bell pepper. अगर आपके पास ये दोनों नहीं है तो आप इसकी जगह वन मीडियम साइज का शिमला मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। दस से बारह लहसुन बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च बारीक कटे हुए, दो मीडियम साइज का प्याज स्क्वायर शेप में कटा हुआ। मैंने सेम कढ़ाई में से दो बड़ा चम्मच ऑयल छोड़ के बाकी ऑयल को बाहर निकाल लिया है और इसे गर्म कर लिया है। फ्लेम को मीडियम पे रखें। हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हल्का सा फ्राई करेंगे, बस हल्का सा सुनहरा कलर आने तक, लगभग दो मिनट। इसे हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। प्याज फ्राई हो गया है। हम इसमें कटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन को भी प्याज के साथ एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। फिर इसमें शिमला मिर्च, red bell pepper, yellow bell pepper सबको डाल देंगे और हरी मिर्च भी साथ में ही डाल देंगे। फिर इसे चलाएंगे। एक चुटकी अजीनोमोटो डालेंगे, ये ऑप्शनल है। अजीनोमोटो से फ्लेवर एनहांस हो जाता है, इसलिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पास अगर नहीं है तो आप ना डालें। फिर इसे चलाएंगे। फ्लेम को मीडियम पे रखें और इसे दो मिनट के लिए हम फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। और जब तक कि ये फ्राई हो रहा है, दूसरी तरफ हम इसका सॉस तैयार कर लेंगे। हमने सेम बॉल का इस्तेमाल किया है जिसमें हमने मशरूम की कोटिंग की थी, उसी बॉल का इस्तेमाल करेंगे। और इसमें एक बड़ा चम्मच अरारोट डालेंगे, एक छोटा चम्मच सोया सॉस, एक बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस, एक बड़ा चम्मच चिली सॉस, आधा छोटा चम्मच नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था इसलिए हम नमक का इस्तेमाल कम करेंगे, दो सौ एम एल पानी, और फिर इसे अच्छे से मिला देंगे। और साथ ही में इसमें एक चुटकी ऑरेंज food कलर डालेंगे कलर आने के लिए, और इसे मिला देंगे। दूसरी तरफ ये फ्राई भी हो गया है। हम इसे चलाएंगे और जो हमने सॉस बनाया है उसको डाल देंगे। इसे मिलाएंगे।
एक बड़ा चम्मच विनेगर डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ मशरूम डालेंगे। मशरूम को सबके साथ अच्छे से मिला देंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हमारा chilli मशरुम तैयार है और इसे एक प्लेट में सर्व करेंगे। आप इसे रोटी, पराठे या स्टार्टर में भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। आप सभी अपने घरों में हमारे इस chilli मशरुम की recipe को ज़रूर बनाएं, आपको ज़रूर पसंद आएगा। साथ ही में रेड बटन सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारे बेहतरीन रेसिपीज के अपडेट मिलते रहें और लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।